मैं दीपक शर्मा हूँ और एनएस कॉलेज में पढ़ाता हूँ। विज्ञान की दुनिया से जुड़ा हुआ हूँ और पिछले 35 सालों से विज्ञान को, विज्ञान संचार का क्षेत्र में काम कर रहा हूँ। मैं दुनिया का पहला व्यक्ति हूँ जिसने 8 जून 2004 को शुक्र पारगमन के दौरान पृथ्वी से सूरज की दूरी नापी थी और एशिया का पहला अध्यापक हूँ जिसे यूरोपियन साइंस मीट में इनवाइट किया गया था। साथ ही साइंस का पहला रियलिटी शो वर्ल्ड का वो हम लोगों ने बनाया था जिसका नाम विज्ञान घर है 2015 में। और इस प्रकार से हम इस तरह की चीज़ों को लगातार हम 30-35 साल से करते जा रहे हैं कंटिन्यूसली और लगभग हम 30 लाख से ज़्यादा क्रॉस कर गए हैं लोगों को समझाने का जो काम हमारा चल रहा है परंपरा के तहत, लगभग 30 लाख से ज़्यादा अभी तक मैं कर चुका हूँ। लोगों को जानकारी अपडेट करना और ट्रेनिंग देने का काम मैं कर चुका हूँ। आज की बात करें रामनगर की, तो पीएनजी कॉलेज में हम लोग जो चार दिवसीय जो कार्यशाला हो रही है, समाज सेवा जो संस्थान है उसके माध्यम से जो कोटद्वार की संस्था है उसके माध्यम से जो चार दिवसीय एक प्रोग्राम है, आज दिन हमने दो बड़े एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रयोग करे। पहला उसमें पृथ्वी से परिधि नापने का था, जिसमें हमने बारह बजकर तेरह मिनट पर सबसे छोटी परछाई आज यहाँ की आई और उसके आधार पर हम यहाँ से तीन एक्सपेरिमेंट को कर पाए। पहला सबसे छोटी परछाई के साथ में नॉर्थ की दिशा, रियल नॉर्थ को पहचाना, समझना शुरू करा। दूसरा यहाँ का अक्षांतर निकालना और तीसरा पृथ्वी की गोलाई को नापने के प्रयोग को हम कर पाए। अब गणना बाद में होगी, इसकी कैलकुलेशन डाटा आ चुका है इसका। अब दूसरा प्रयोग ये था कि हमने एशिया की अभी तक की आज सिक्सटी नाइन्थवीं उनहत्तरवीं एनालेमा सनडायल हम लोगों ने बनाई और रामनगर की सबसे पहली एकमात्र सनडायल ये हम लोगों ने बनाई, जिसकी वजह से हम जिस महीने में आ रहा है उस महीने में उत्तर की दिशा में अगर मुंह करके खड़े होंगे तो उसकी जो परछाई होगी वो परछाई जो है हमें सही टाइम बताएगी। जैसा कि अभी हमने देखा कि हमने एक डंडे को खड़ा करा दिसंबर पर, आज 29 दिसंबर के हिसाब से, और उसकी परछाई जो है ठीक एक बजकर पैंतालीस मिनट पर आ रही थी, यानी कि पौने दो बजा रही थी, और हमारे मोबाइल की घड़ियां भी पौने दो ही बजा रही।
ये समाज सेवा शिक्षा समिति कोटद्वार द्वारा चार दिवसीय विज्ञान प्रचारक प्रसारक कार्यशाला हमारे महाविद्यालय में कराई जा रही है। इसमें बीएड विभाग के विद्यार्थी और साइंस संकाय के शोधार्थी भाग ले रहे हैं। बीएड के सारे प्राध्यापक भी इसमें सहभाग कर रहे हैं और साइंस के सारे प्राध्यापक भी सहभाग कर रहे हैं। यहाँ पर खेल खेल में विज्ञान सिखाया जा रहा है और जो विज्ञान की बातें हमें बड़ी जटिल लगती थी उनको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त विद्वान श्री दीपक शर्मा जी कितने सरल रूप में सिखा रहे हैं। हमें भी यहाँ पर से छोड़ करके इधर उधर जाने का हमारा मन नहीं कर रहा है। अभी आप जब विद्यार्थियों से मिलेंगे, उनका उत्साह देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि यह कार्यशाला कितनी उपयोगी हमारे बच्चों के लिए सिद्ध होने जा रही है, क्योंकि इन्हें अध्यापक बनना है। ये आने वाले कल में अपने विद्यार्थियों को इसी तरह से खेल खेल में सिखाएँगे तो अच्छा अध्यापन कर पाएँगे और खेल खेल में साइंस की अनबूझ पहेलियों को सुलझा पाएँगे।
मेरा नाम हिमांशा आर्य है। मैं बीएड सेकंड सेमेस्टर की स्टूडेंट हूँ साइंस से। हम लोगों ने तीन दिन में हमारे यहाँ साइंस की एक वर्कशॉप चल रही है, जिसमें दीपक शर्मा सर ने हमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ सिखाई, जिसमें बताया गया कि किस तरह से को हम रुचिकर और बना सकते हैं शिक्षा के माध्यम से। शिक्षा देने के लिए हम उसको किस तरह से एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं, वह चीज़ हमने सीखी है। और आज तीसरा दिन था, आज हमने सन डायल बनाई है। ये एशिया की सिक्सटी नाइन्थ हमारे ही ग्रुप ने फर्स्ट सबसे पहले बनाई है। तो इससे हमें समझ में आया कि किस तरह से हर महीने की हर महीने में अलग तरीके से हम समा समय को धूप के साथ ले सकते हैं। और इन सभी से हमें बहुत चीज़ें सीखने को मिली हैं, जो हम कोशिश करेंगे कि आगे जब हम शिक्षक बनेंगे तो स्कूलों में भी अपने विद्यार्थियों को उसी तरीके से इनोवेटिव तरीके से ये सब सिखाएँ। और हम अपने शिक्षकों का धन्यवाद करते हैं जिन्होंने हमारे लिए वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करवाई।
मेरा नाम चंद्र प्रकाश कुनियाल है। मैं बीएड का फर्स्ट ईयर का विद्यार्थी हूँ पीएनजी पीजी कॉलेज में। और आज हमने सीखा कि सनडाइल एन को कैसे बनाया जाता है और ये रामनगर की पहली सौर घड़ी है और इसमें हमने काफ़ी टाइम अपना स्पेंड करा और फिर हमें जाके इसका रिज़ल्ट मिला। और इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी जैसे लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड और कई तरह के वैज्ञानिक उपकरण हमने सीखे। और जो खाली पड़े वेस्ट होते हैं उनसे कैसे हम पढ़ाई को रोचक बना सकते हैं, उसके बारे में हमने सीखा। जैसे कि हम आगे जाके अध्यापक बनने वाले हैं तो हमने कई रुचिकर तरीके सीखे जिससे हम आगे जाके बच्चों को भी सिखा सकेंगे और ये जो सिलसिला है वो चलता रहेगा जनरेशन टू जनरेशन और इससे पढ़ाई को हम एक रोचक तरीके से बना पा रहे हैं।